Hello student, how are you all? I hope you all are fine. Today we are going to do maths. Please take this book and turn to page. Okay, और यहाँ पर आज की date लिखो. मैंने यहाँ पर क्या heading लिखा है? Say and write. यानि की बोलना है और लिखना है. Okay, तो लिखेंगे हम number eight. क्या लिखने वाले है? Number eight. Okay, आपको पता है कि कैसे लिखना है? तो चलो बच्चो, अब आप भी मेरे साथ लिखो और बोलो. जैसे मैं लिख रही हूँ, वैसे ही लिखना है. Okay, क्या बोलना है? Eight. Eight. क्या बोलोगे बच्चो? Number eight. Very good. Okay, इसी तरह से यहाँ पर भी लिखो मेरे साथ और साथ मैं बोलना है eight. Okay, very good बच्चो. इस तरह से ही आपको लिखना है. सरकल बना के नहीं लिखना है. जैसे मैं लिख रही हूँ, वहीं formation में आपको भी number eight अच्चे से लिखना है और बोलना भी है. जैसे मैं लिख रही हूँ, वैसे. Okay, और ध्यान रखना है कि अच्चे से लिखना है और ये जो box है उससे बाहर नहीं जाना चाहिए. Okay, और बोलो eight, eight और eight. Okay, ये book अब close करनी है और आपको लेनी है maths homework book. Okay, maths homework book लो और उसमें page turn करो और यहाँ पर क्या लिखना है आपको? Number eight. Okay, तो पहले date लिखो, फिर यहाँ पर heading लिखो say and write. क्या लिखना है? Say and write. और यहाँ पर भी हम number eight लिखेंगे. Eight, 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 same इसी तरह से यहाँ पर भी लिखो. क्या बोलना है? Eight, very good. तो बच्चों आप बोल रहे हो न मेरे साथ? अच्छे से लिखना भी है और ध्यान रखना है कि box में ही लिखना है. ओके और साथ में बोलो eight, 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 eight. उके बच्चों इसी तरह से आपको number eight homework book में भी लिखना है. अब हम ये book close करेंगे.